Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Geography. I hope you are doing great. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे PhD admission के NOTIFICATION के बारे में, जिसका एकेडमिक सेशन 2022-23 का है। ये GOVERNMENT UNIVERSITY है। यहाँ पे अगर आप PhD करना चाहते हैं तो आपके सिर्फ, आपके पास सिर्फ मास्टर डिग्री होना चाहिए। सिर्फ मास्टर डिग्री है तो आप यहाँ से PhD कर सकते हैं। आपके पास नेट नहीं है तो कोई बात नहीं, नेट मैंडेटरी यहाँ पे नहीं किया गया है। आप एंट्रेंस एग्ज़ाम देंगे, इंटरव्यू देंगे और आपका एडमिशन यहाँ पे हो जाएगा। ये जो यूनिवर्सिटी है ये टॉप की यूनिवर्सिटी है और ये ए ग्रेड यूनिवर्सिटी है, इसे ए प्लस ग्रेड दिया गया है नैक के द्वारा। यहाँ पे जो स्टूडेंट अभी अपीयरिंग में है वो भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जो फेलोशिप वगैरह पा रहे हैं वो एग्जेम्प्टेड होंगे एंट्रेंस एग्ज़ाम से। तो चलिए हम लोग सारे NOTIFICATION को देख लेते हैं, उसमें सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखते हैं NOTIFICATION के। देख लेते हैं कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं। सब्जेक्ट्स में जितने भी सीटें मेंशन की गई हैं वो भी दी गई हैं, साथ में वो भी हम लोग देखेंगे। इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं, एग्जामिनेशन की जो फ़ी वगैरह दी गई हैं उसे भी देख लेते हैं। तो चलिए NOTIFICATION को रीड करते हैं डायरेक्ट। उसके बाद में हम लोग ये देखेंगे कि आप एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से फिल करेंगे और जो नोट-, NOTIFICATION है वो कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट से जाके हम लोग सारी डिटेल्स देखेंगे। तो चलिए NOTIFICATION को रीड आउट करते हैं। फ्रेंड्स, इस चैनल पे आपको PhD admission से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन दी जाती है, असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी कवर की जाती है। इसके अलावा PhD एंट्रेंस का previous year question paper available है, आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। अगर भी, आ-, आपने अब, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर यूनिवर्सिटी की बात करें तो ये यूनिवर्सिटी है Sanchi University of Buddhist Indic Studies, जो कि इस्टेब्लिश हुआ है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, जो गवर्नमेंट ऑफ एमपी के द्वारा हुआ है और ये यूजीसी द्वारा रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी है। नैक द्वारा इसे ए प्लस ग्रेड दिया गया है, जो कि हम लोग ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी देख सकते हैं। पर सबसे पहले हम लोग PhD के लिए जो NOTIFICATION आया हुआ है उसे रीड आउट करते हैं, उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके सारे NOTIFICATION को रीड आउट करेंगे जितने भी यहाँ पे दिए गए हैं उसे हम लोग पहले देख लेते हैं। यहाँ पे इनवाइट किया गया है एप्लीकेशन फॉर्म को फॉर PhD admission, ठीक है। और यहाँ पे जो सेशन दिया गया है आपके एकेडमिक सेशन PhD प्रोग्राम में एडमिशन के लिए वो 2022-23 का है। यहाँ पे एलिजिबिलिटी और सब्जेक्ट साथ में मेंशन किया गया है। सबसे पहले हम लोग एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। एलिजिबिलिटी आपका जो है वो मास्टर डिग्री होना चाहिए विद 55% मार्क्स के साथ। अगर आप रिजर्व कैटेगरी के आते हैं तो आपके पास 50% मार्क्स होना चाहिए। रिजर्व कैटेगरी यहाँ पे दिया गया है। S C, S T, O B C जो कि नॉन क्रीमी लेयर होना चाहिए, ठीक है। या फिर आपका ग्रेडिंग पॉइंट है मास्टर डिग्री में तो इसी के इक्विवेलेंट होना चाहिए। जो कैंडिडेट अभी अपीयरिंग में है फाइनल ईयर एग्जाम में वो भी अप्लाई कर सकते हैं PhD में एडमिशन के लिए। यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है, आप खुद भी यहाँ पे रीड आउट कर सकते हैं। हम लोग अब देख लेते हैं यहाँ पे अगर आपके पास सिर्फ मास्टर डिग्री है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं, लेकिन प्रेफरेंस दिया जाएगा अगर आपके पास नेट जेआरएफ है तो, ठीक है। अगर नहीं भी है तो भी अगर आप एंट्रेंस एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करते हैं तो भी आपका एडमिशन हो सकता है। अब चलिए हम लोग सब्जेक्ट देख लेते हैं। सब्जेक्ट में सीटों की संख्या भी मेंशन की गई है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं। सबसे पहले दिया गया है वैदिक स्टडीज़, ठीक है। सबसे पहले दिया गया है वैदिक स्टडीज़ जिसमें कि तीन सीटें दी गई हैं। संस्कृत है जिसमें कि चार सीटें दी गई हैं। बुद्धिस्ट स्टडीज़ दिया गया है जिसमें कि सीटों की संख्या छः है। Indian education and holistic development दिया गया है जिसमें सीटों की संख्या जीरो है, यानी कि यहाँ पे आप इस सब्जेक्ट में फॉर्म नहीं फिल करें। योगा दिया गया है, योगा के लिए अभी क्वेरी भी आई हुई थी, आप यहाँ पे फॉर्म फिल कर सकते हैं। टॉप की यूनिवर्सिटी है तो आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी है। योगा में यहाँ पे चार सीटें दी गई हैं। इंडियन पेंटिंग दिया गया है जिसमें कि छः सीटें दी गई हैं, सॉरी तीन सीटें दी गई हैं। हिंदी दिया गया है, हिंदी में चार सीटें हैं। इंग्लिश के लिए भी क्वेरी आई हुई थी, इंग्लिश में भी जो है छः सीटें यहाँ पे अवेलेबल हैं। चाइनीज़ लैंग्वेज है जिसमें कि चार सीटें अवेलेबल हैं। इंडियन फिलोसफी दिया गया है जिसमें कि तीन सीटें यहाँ पे उपस्थित हैं। इसके अलावा इंडियन फिलोसफी हो गया जहाँ पे जिसमें कि तीन सीटें हैं। डिसेपर एंड माइग्रेशन दिया गया जिसमें कि दो सीटें हैं और उसके बाद में हिस्ट्री दिया गया जिसमें कि आठ सीटों की संख्या है। यहाँ सब्जेक्ट ट्वेल्व है, लगभग सीटों की संख्या आप दे सकते हैं, उसके सामने मेंशन है, ठीक है। यहाँ पे रिजर्वेशन जो मिलेगा वो आपको जो एमपी GOVERNMENT के रूल्स हैं उसी के भी यहाँ पे रिजर्वेशन मिलेगा, यानी कि अगर आप एमपी के निवासी हैं, आप एमपी के रहने वाले हैं तो आपको रिजर्वेशन मिलेगा। अगर आप अदर स्टेट के हैं तो आपको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, आप जनरल कैटेगरी में आएंगे। सिलेक्शन का मोड देख लेते हैं। सिलेक्शन यहाँ पे दिया गया, आपका एग्ज़ाम जो है वो आपका ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों ही हो सकता है। वहाँ जो आपका सिलेक्शन होगा वहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएंगे आप, तो फिर आपका जो है यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है। जो आपका एडमिशन होगा इंटरव्यू के, इंटरव्यू के लिए जो एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए जो लिस्ट होगी वो वेबसाइट पे अपलोड की जाएगी। उसके बाद में जो सेलेक्ट होंगे कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए उनकी भी लिस्ट जो है वो वेबसाइट पे अपलोड होगी। देन जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे एडमिशन के लिए PhD में उनकी जो लिस्ट है वो भी वेबसाइट पे ही अपलोड होगी टाइम टू टाइम। आप वेबसाइट को रेगुलर चेक किया करिए, ठीक है। मोड हम लोग देख लिए हैं, अब ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ी देख लेते हैं। PhD में एडमिशन के लिए अगर आप एससी, एसटी या फिर पीएच कैंडिडेट हैं एमपी के तो आपका बारह सौ रुपया लगेगा, नहीं तो अगर आप अदर कैंडिडेट हैं तो आपका पंद्रह सौ रुपया यहाँ एप्लीकेशन फ़ी दिया गया है। अगर फॉरेन स्टूडेंट हैं तो आपका दो हज़ार दो सौ पचास रुपया यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है।
इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो ये NOTIFICATION आया हुआ है पंद्रह मार्च का। पंद्रह मार्च को ये NOTIFICATION आया हुआ है। इसकी जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने की, ये आपका दस अप्रैल दिया गया है। दस अप्रैल तक आप फॉर्म को फिल कर लें। और जो एग्ज़ाम होगा आपका, जो एलिजिबल एग्ज़ाम होंगे, जो एलिजिबल कैंडिडेट होंगे एग्ज़ाम के लिए, उनकी जो लिस्ट है वो डिस्प्ले की जाएगी बाईस अप्रैल को। बाईस अप्रैल को जो लिस्ट है वो डिस्प्ले कर दी जाएगी। आप university के वेबसाइट पे जाके ज़रूर चेक करें। अब हम लोग देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स यहाँ पे दिए गए हैं, क्या-क्या हैं उसे देख लेते हैं। यहाँ पे दिया गया है कि यहाँ पे जो PhD प्रोग्राम है यहाँ पे पार्ट टाइम के लिए भी अवेलेबल है। अगर आप किस कहीं जॉब में हैं, GOVERNMENT जॉब में है, रेगुलर जॉब में है, तो जॉब में रहते हुए भी आप PhD कर सकते हैं। छः महीने का आप नो ऑब्जेक्शन लेटर देखिए, छः महीने का कोर्स वर्क कर लें, उसके बाद में आप कंटिन्यू कर सकते हैं अपने जॉब को भी और PhD को भी। तो यहाँ पे पार्ट टाइम PhD भी अवेलेबल है। यहाँ पे दिया गया है कि जो भी स्टूडेंट फॉरेन है या फिर एन एन आर आई हैं या आई पी ओ हैं या स्पॉन्सर्ड हैं या फिर कोई फेलोशिप आ रहे हैं, वो सब एग्जेम्प्टेड होंगे एंट्रेंस एग्ज़ाम से। ठीक है, इसके अलावा दिया गया है जो आपका पर्सनल इंटरव्यू होगा उसका जो डे, जो एग्ज़ाम का डेट है वो आपको बाद में बताया जाएगा। सारी डिटेल्स हम लोगों ने देख लिया। यहाँ पे ईमेल एड्रेस दिया गया, आपकी कोई क्वेरी हो तो आप ईमेल कर सकते हैं उन्हें, या फिर वेबसाइट दिया गया, आप वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। ठीक है, जितने भी यहाँ पे पॉइंट दिए गए थे वो हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग चलते हैं university के ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये है university का ऑफिशियल वेबसाइट सांची university का, जिसे आप देख सकते हैं नैक द्वारा ए प्लस ग्रेड दिया गया है। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका जो लिंक है वो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे डायरेक्ट इस पेज पे पहुँच जाएँगे। आप नीचे स्क्रॉल करिएगा, इस पेज पे आने के बाद में यहाँ पे आप देखिए कुछ बॉक्स दिए गए हैं जिसमें लिखा है highlights, recent events, notification, admission. आप एडमिशन पे भी क्लिक कर सकते हैं, नोटिस पे भी क्लिक कर, कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं PhD admission का नोटिस यहाँ पे आपको मिल जाएगा बाईस तेईस का। यहाँ पे क्लिक करके आप NOTIFICATION भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर एडमिशन पे जाके क्लिक हेयर फॉर डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स आपको वेबसाइट पे ही मिल जाएगी। आप यहाँ नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हैं, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ नोटिफि यहाँ पे लिंक दिया गया एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए। ठीक है, यहाँ पे सारी डिटेल्स दी गई है जो कि NOTIFICATION में हम लोगों ने देखा है, वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। syllabus आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, PhD syllabus 2022 यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे क्लिक करेंगे आपका syllabus डाउनलोड हो जाएगा। सारी डिटेल्स को हम लोगों ने देख लिया है। फिर भी कोई क्वेरी हो या कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को बहुत कम लाइक करते हैं आप लोग, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर, किया करिए अगर अच्छा लगे तो, या फिर कुछ कमी लगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसे सुधारने की कोशिश करूँगी। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you friends.